जंगल के बीच एक नागिन घायल हुई पड़ी थी वही से शेर गुजर रहा था नागिन ने उससे मदद मांगी लेकिन शेर बहुत खमन दी था वो बिना नागिन की मदद किये वहाँ से चला गया कुछ देर बाद वहाँ से बाग जा रहा था, नागिन ने उससे भी मदद मांगी, बाग ने भी उसकी मदद करने से इनकार कर दिया। इसी तरह कई जानवर उसके पास से गुजरे लेकिन किसी ने भी उसकी मदद नहीं की नागिन सोच रही थी आज के समय में एक जानवर दूसरे इंसान के काम नहीं आता, सबके सब स्वार्थी है. गायल होने की वजह से नागिन बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तब वो खुद को एक गुफा में देखती है. गाय नागिन को घायल पड़ी देखकर अपने साथ ले आती है और उसके जख्मों पर मरहम लगाती है, ये सब देखकर नागिन गाय का धन्यवाद करती है.